इंटर मैट्रिक परीक्षा 2024 के लिए सभी परीक्षा सेंटर का लिस्ट जो है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है कि आपकी परीक्षा जो है वो कहाँ होने जा रही है, आपका सेंटर कहाँ है, कहाँ जाके आप परीक्षा देंगे। तो बिल्कुल ध्यान से वीडियो को पूरा देखिए और सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। आप लोग का फाइनल परीक्षा का केंद्र जो है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है, एग्जामिनेशन सेंटर लिस्ट। तो सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, ठीक है। सभी जिले का यहाँ पे दे दिया गया है। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि Bihar Board की हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो एक एक करके सब कुछ यहाँ पे बात करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे इंटर परीक्षा बोर्ड ने जारी कर दी है परीक्षा केंद्रों की सूची, ठीक है, जिसमें आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स सभी का यहाँ पे जारी कर दिया गया है। जैसा कि आपको पता है कि आपकी इंटर की परीक्षा एक फरवरी से होने जा रही है और इसमें जो भी छात्र परीक्षा देंगे उन सभी का कहाँ एग्जाम देना होगा, ठीक है, वो लिस्ट जारी कर दिया गया है कि किस सेंटर पे जाके एग्जाम देना होगा। और साथ ही साथ आपका Admit Card कब जारी होगा इसमें भी यहाँ पे बात करेंगे। तो पूरी जानकारी यहाँ पे देखिएगा ताकि सटीक जानकारी आपको यहाँ पे मिल सके। थोड़ा सा भी स्किप नहीं करेंगे, नहीं तो आपका पता मिस हो जाएगा कि आपका सेंटर कहाँ है, ठीक है। तो ध्यान से एक एक कॉलेज का नाम यहाँ पे सबसे पहले देखते चलेंगे। देख सकते हैं सभी परीक्षा केंद्र का यहाँ पे जारी कर दिया गया है। परीक्षा केंद्र का नाम भी यहाँ पे देखेंगे, है ना, सभी का कि जितने बच्चे यहाँ पे देख रहे हैं सभी का परीक्षा केंद्र जो है वो कहाँ कहाँ गया है। गर्ल्स का कहीं कहीं पे अलग बनाया गया है और कहीं कहीं पे मिक्स भी किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गर्ल्स के लिए अलग सेंटर भी रखा गया है किसी किसी सेंटर पे। तो पूरी जानकारी देखिएगा कि आपका परीक्षा जो है वो कहाँ यहाँ पे होने जा रहा है, क्योंकि इस बार भी इंटर की परीक्षा जो है दो पाली में आयोजित जो है वो यहाँ पे होने जा रही है। दो पाली में आपकी इंटर की परीक्षा होगी जो कि आपकी एक फरवरी से शुरू होने जा रही है। पूरी वीडियो देखिए कि आपका सेंटर कहाँ गया है, ठीक है। तो सबसे पहले कॉलेज का नाम देख लीजिएगा, एल एन डी कॉलेज है। यहाँ पे देखेंगे तो एम एस कॉलेज है, फिर यहाँ पे देखिएगा तो एम एच के कॉलेज है। उसके बाद देखिए परीक्षा केंद्र कौन सा कॉलेज है, तो एस एन एस कॉलेज है, है ना। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे तो एम जे के इंटर कॉलेज है, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा तो आपका मुजीब कन्या उत्क्रमित विद्यालय मोतिहारी है। उसके बाद गोपाल शाह स्कूल, ठीक है, सभी का यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। आपका कौन सा होगा उसका भी जिक्र करेंगे, तो ध्यान से पूरा देखते रहिए पहले, ठीक है। उसके बाद देखिएगा C S D public school Motihari, यहाँ पे देख सकते हैं एम डी के पब्लिक स्कूल है। फिर यहाँ पे देखिएगा C M G K institute education है ना। उसके बाद देखेंगे अनुग्रह नारायण सिंह कॉलेज में भी सेंटर बना है, पब्लिक स्कूल बैरिया में भी सेंटर बना है। तो यानी कि देख सकते हैं कि बहुत सारे स्कूल कॉलेज में सेंटर जो है वो यहाँ पे बनाया गया है। तो बात करें कि आपका सेंटर कौन सा होगा ये कैसे पता चलेगा, तो सबसे पहले बात करें तो यहाँ पे जिला वाइज जो है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जिला वाइज सेंटर जो है वो यहाँ पे जारी किया गया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ के मोतिहारी का सेंटर जो है वो यहाँ पे दिख रहा है और आपके कॉलेज जो है आपको जो है कहाँ एग्जाम देना होगा, आपका सेंटर कहाँ होगा, क्योंकि आप सोचेंगे सर यहाँ पे तो बहुत सारा सेंटर दिया गया है, कैसे पता चला है कि मेरा सेंटर कहाँ होगा, हमें कहाँ जाकर एग्जाम देना होगा, है ना। तो इसका जिक्र भी इसी वीडियो में करने वाले हैं, तो ध्यान से पूरी वीडियो देखते रहिए। सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि अगर आप फाइनल एग्जाम में बैठने वाले हैं तो आप बिल्कुल तैयार हो जाइए, सारे क्वेश्चन देख लीजिए कि कौन कौन सा क्वेश्चन आएगा और कहाँ से आएगा, ये भी यहाँ पे पहले देख लीजिए। यहाँ पे एग्जाम में आपके पास टाइम बिल्कुल नहीं है। अगर आप भी चाहते हैं 90% का सपना पूरा करना, एग्जाम में एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आना, तो आपको फटाफट से जो क्वेश्चन आंसर के साथ दिए जा रहे हैं, हिंदी या इंग्लिश मीडियम दोनों में अवेलेबल है, साइंस आर्ट्स कॉमर्स सभी के लिए, तो फटाफट तरीके से आपको ले लेना है, जिसके बाहर एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायो और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेते हैं तो 1000 में दिया जाता है, हिंदी इंग्लिश 400 में और सब्जेक्ट 1300 में। यहाँ आर्ट्स कॉमर्स का भी और सब्जेक्ट 1300 में मिल जाएगा। और सब्जेक्ट कहने का मतलब जो भी आपका 5 या 6 सब्जेक्ट है एक्स्ट्रा विषय के साथ, वो आपको दे दिया जाएगा। लेने के लिए आपको इस नंबर पे, जो नंबर दिखाया जा रहा है, इस नंबर पे फ़ोन पे या गूगल पे से पेमेंट करके इसी व्हाट्सअप नंबर पे स्क्रीनशॉट भेजना है। कॉल नहीं करना है, क्योंकि कॉल जो है आपको नहीं रिप्लाई किया जाएगा, व्हाट्सएप पे ही आपको रिप्लाई किया जाएगा, है ना। तो यहाँ पे आपको इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करना है, पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट भेजना है। तो फटाफट तरीके से इसका फायदा उठाइए और एग्जाम में जाके तहलका मचा दीजिए। अब बात कर लेते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपका एग्जाम सेंटर कहाँ है और आपको कहाँ जाना है एग्जाम देने।
एवरीवन, मेरा नाम पलक राय है और मैं गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हूँ। मैंने क्लास ट्वेल्व में 441 मार्क्स स्कोर किए हुए हैं in Bihar board English medium और मैंने अपने ऑल सब्जेक्ट की तैयारी ABHISHEK Tutorial चैनल से की हुई है। एंड uh, मैं अभिषेक सर को और उनके चैनल्स को बहुत सारा थैंक यू बोलना चाहती हूँ because they help me a lot for the examination purpose. And मैं आने वाले स्टूडेंट्स को जो अभी बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनको बोलना चाहती हूँ कि आप ABHISHEK Tutorial चैनल को ज्वाइन करें बिकॉज यहाँ पे objective as well as subjective questions की भी तैयारी हो जाती है और आपको सारे क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। So thank you so much.
पे बात कर लेते हैं कि आपको कौन से कॉलेज में जो है एग्जाम होगा, ये आपको कैसे पता चलेगा। तो जैसा कि देख सकते हैं कि जिला वाइज जो है वो यहाँ पे परीक्षा केंद्र की सूची जो है वो यहाँ पे जारी की गई है। तो ऐसे में आपको कैसे पता चलेगा कौन से एग्जाम सेंटर आपका है। तो सबसे पहले जिला स्तर पे जितने एग्जामिनेशन सेंटर बनाए गए हैं, ठीक है, तो वहां पे आपका जो नजदीकी एग्जामिनेशन सेंटर होगा वो आपको दिया जाएगा, जिसका नाम जो है वो आपका Admit Card जो आएगा, जो आपका Admit Card आएगा उसमें साफ-साफ मेंशन होगा कि आपको कौन सा एग्जामिनेशन जो है सेंटर मिला है और कहां आपको एग्जाम देने जो है वो जाना है, जो कि Admit Card भी बहुत जल्द आपका जारी होने जा रहा है। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ आपका जो है लिस्ट जो है वो टेलीग्राम में भी भेजा जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। सभी एग्जामिनेशन सेंटर का लिस्ट जो है वो टेलीग्राम में आपको पीडीएफ के फॉर्म में भेज दिया जाएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहां जाके टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा।
और व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपका लिस्ट जब आपको भेजूं तो सभी को यहाँ पे मिल सके। ठीक है, जिला स्तर पे जो है लिस्ट यहाँ पे जारी किया गया है कि जिला स्तर पे जितने कॉलेज है कहाँ कहाँ परीक्षा केंद्र बनाया गया है। ठीक है, तो सभी जिले का लिस्ट जो है एक एक करके यहाँ पे आ रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिस जिस जिले का लिस्ट जो है वो यहाँ पे आएगा सबसे पहले आपको यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है, तो गाइज मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि आप कहां से वीडियो देख रहे हैं और किस कॉलेज में आपका एडमिशन है। ठीक है, कमेंट कर देना है और शेयर कर देना है सभी दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video.